एल्विश यादव ने दिया अभिशेक को जवाम कहा हर कोई दोगला है बिल क्या है पूरी खबर आईए जानते हैं इस रिपोर्ट में अभिशेक मलहान और एल्विश यादव को बिग बॉस के OTT की सीजन टू में देखा गया था यहां दोनों के भाई चारे को ओडियंस ने खुब पसंद किया था शो के दौरान अभिशेक और एल्विश यादव को सपोर्ट करते दिखे थे वहीं शो के विनर जहां एल्विश यादव बने वहीं इस शो के रणर अभिशेक मलहान थे दोनों को काफी तगड़ी वोटिंग मिली पर वोटिंग के अधार पर एल्विश आगे निकल गए वहीं शो खत्म होने के बाद से ये क्यास लगने लगे थे कि दोनों के बीच अब दोस्ती खत्म हो गई है हाली में एक व्लॉग में भी एल्विश ने अभिशेक पर खूब इलजाम लगाये थे उन्होंने कहा था कि अभिशेक उनकी नेगेटिव पी आर करवा रहा है और उन्हें ट्रोल करवा रहा है और इसके लिए 25 लाख रुपए भी दिये हैं इस बात को सुनने के बाद अभिशेक ने एल्विश को ट्विट करते हुए कहा कि भाई ऐसा कुछ भी नहीं है और मैं 25 लाख क्या 25 रुपए भी इन सब पर खर्च नहीं कर सकता हूँ ये गलत है और इस बात को क्लियर करो एल्विश के फैंस अभिशेक को खोग गालियां दे रहे थे और काफी अभिशेक को ट्रोल कर रहे थे अब हाली में अभिशेक मलहान को सिधार्थ कनन के इंटर्व्यू में देखा गया जहां सिधार्ट कननन ने उनसे पूछा कि आखिर अभिशेक और अलविश के बीच जो चल रही कॉंट्रोवर्सी है उसकी सचाई क्या है इस पर अभिशेक ने कहा कि जब मुझे ये सारी बातें पता चली तो मैंने अलविश को मैसेज किया और अलविश से पूछा कि आखिर क्या है भाई और ये सब क्या चल रहा है और अब हम दोनों के बीच में चीज़े ठीक है वही अभिशेक ने ये भी कहा कि अलविश लोगों के बहकावे में आ गया और कुछ लोगों ने उससे गलत बोला और उसे अलविश ने मान लिया हम दोनों की दोस्ती घर के अंदर काफी अच्छी थी और अगर ये करना होता मुझे तो मैं बिग बॉस के घर में ही करता जब मैं था उसके शोज इतने के बाद अब मुझे ये सब कराने की कोई जरूरत नहीं है अब एलविश यादव का एक पुराना वीडियो बाइरल हो रहा है जिसे इसी कॉंटेक्स्ट में जोड कर उनके फैंस शेयर कर रहे हैं इस 15 सेकेंड की वीडियो में एलविश कहते नजर आते हैं कि ये दुनिया दोगली है यहां हर कोई दोगला है बस एक बास समझ लो कि अपने काम से काम रखो और दूसरे के फटे में मूँ मट डालो इस तरीके से बोलते हैं अलविश नजर आ रहे हैं और इसे अब अभिशेक ने जो स्टेटमेंट सिधार्ट करनन के इंटरव्यू में दिया था उससे जोड कर देखा जा रहा है फिलाल तो एलविश ने इस पर कोई रियाक्शन नहीं दिया है और वो लंडन में है और अपनी वेब सीरीज की शूटिंग में बिजी है क्या कहना है आपका एलविश और अभिशेक की दोस्ती पर हमें कॉमेंस के जरीए जरूर बताएं